सुशान केस में सीबी आई का आज छेवा दिन है जिया डिया डियो गेस्ट हाउस में सिधार्थ नीरस समेथ चाल लोगों से पूछता जारी है सुशान केस में ड्रग्स एंगल से भी जान शुरू कर दिये है एडी ने सीबी आई और एंसीबी को चिठी लिखी रिया की डिलीट वाट्सअप चैट से बहुत बड़ा खुलासा हुआ है चैट में रिया ड्रग्स के बारे में पाते करती नजर आ रही है रिया की वाट्सअप चैट 17 अप्रल 2020 की है चैट में मिरांडा सुशी रिया के भाई शौविक के दोस्त से स्टाफ लेंदेन की बात कर रहा है रिया की चैट में हैश और बट का भी जिखर है इसके लावा 25 नॉमबर 2019 की भी एक चैट सामने आई है जिसमें रिया जैया शाह के बारे में बात कर रहे है रिया के वकील का दावा किया है कि रिया ने कभी भी कोई ड्रग्स नहीं लिया है रिया ब्लेड टेस्ट कराने के लिए भी तयार रिया की ड्रग्स चैट को लेकर सुशान की बैंच शोयता ने ट्वीट किया है कहा ये एक आपराधिक मामला शोयता ने ट्वीट कर कारवाई करने की मांग की है शोयता ने लिखा CBI को इस मामले में तुरंत एक्षन लेना चाहिए रिया के समर्थन में फिल्म डैरेक्टर राम गुपाल वर्मा उत्रे है जिया ट्वीट करके रिया को समर्थन दिया रांगोपाल बर्मा ने कहा है रिया के साथ गलत बर्ता हो रहा है आरोप लगाने से पहले सबूत होने चाहिए उपर अस्पिताल को महराश माना वजिकार आयोग ने नोटिस जारी किया है रिया के शख रह जाने पर अस्पिताल से सवाल किये गया नोटिस में पूझा गया है कि हस्पताल में किस आधार पर रिया की इंट्रिवी थी मुंबई पुलिस को भी नोटिस जारी किया सुशान केस में सीबियाई की टीम आज दो और साइकलोजिस से पुष्टाज करेगी हिंदुजा अस्पताल के दूसरे डारेक्टरों से भी सीबियाई बात चीट करेगी एम्स के डॉक्टरों ने सुशान के पोस्मॉटम और फॉरेंसिक रिपोर्ट पर बड़े सवाल उठाये काँ सीबियाई हत्या के एंगिल से जाच करेगी एम्स के डॉक्टरों की टीम शुक्रवार को सीबियाई को रिपोर्ट सौबेगी CPI को डॉक्टरों की टीम शुशान की और्टॉपसी और विसरा विपोर्ट सौपी अयुद्या में मस्जित के लिए बनाए गए ट्रस्ट में सरकारी नुमाइंदगी को लेकर सुप्रीम कोट में याचिका दाखिल की गई है याचिका नागा सादू कुर्णेश शुकला ने दाएर की अर्जी में कहा गया है कि मंदे ट्रस्ट में चाहे सदस मुस्लिम हो लेकिन वो सरकारी नुमाइंदे के टॉर्ट पर ट्रस्ट में याचिका के सुप्रीम कोट के 9 नॉंबर के फैसले का भी जिख्री किया गया है जहां कहा गया था कि सेकुलर कारियों के लिए सरकार अपना प्रतिनितित निश्चित कर सकते अयुद्य में मज्जित निर्मान के लिए ट्रस्ट का गटन हो गया है ट्रस्ट में 15 सदस्य होंगे मुम्मई में रायगर इमारत हाजसे में मिटकों की संक्या बड़ी है मनने वालों का आखला 15 तक पहुँच गया मनने वालों में साथ पुरुष और आठ मैलाए शामिल हैं इंडियारेफ कर रिस्क्य ओप्रेशन अभी भी जाली महराश के रायगर में इमारत हाजसे में एक चार साल के बच्चे को 19 घंटे के बाद मलमे से जिन्दा निकाला गया बच्च्चा अपनी मा के गोद्ट रिस्क्य ट्यूम को मलमे के अंदर बच्चा मिला तो वहीं अपनी मा के पेट पर बैठा हुआ था हाला कि उसकी मा की मौथ होगे मा ने उसे अपनी चाती से ऐसे लगाया हुआ था जैसे उसके जिगर कट टुक्रवे पर कोई आच ना आए बच्चे की दो बहने भी खास से कशिकार होगी सुनिया गानी आज वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरी एक कॉंग्रेस शासित राज्यों की मुख्यमंत्रों से बाक्चित करेंगी इसमें जीस्टी समेर कई मुद्दो पर चर्चा होगी संसत का मौनसून सत्र 14 सितंबर शुरू होगा संसती मामलों की कैपनेट कमिटी ने 14 सितंबर से एक अप्टूबर तक संसत सत्र को चलाने का प्रस्ताव रखा बिहार विदान सवा चुनाओ को लेकर जेडियू ने कमर कस्ती है 6 सितंबर को जेडियू की पहली वर्च्वन रैली होगी एप के जरिये सीम निचीश कुमार संबोधित करें बीजेपी ने पिएम मोदी के जंदिन को लेकर तैयारियां शुरू कर दिये पिएम का जंदिन पूरे देश में आग निरवर भारत की थीम पर मनाया जा जये मत्रदेश में ग्वालियर में कॉंग्रिस के कारकरता जमा हुए और गंगा जल चलक कर शुद्ध गया कॉंग्रिस मताबिक बीजेपी के तीन दिवसी महा सदस्तिया भ्यान की वज़े से ये जगे अफवित्र हो गई जेनियू का पूर विचातर शरजिल इमान को गरिफतार कर लिया गया है यूए पीए अक्ट के तहट पुलिस ने शरजिल को गरिफतार किया शरजिल पर भड़काओ भाशन देने का आरोप है दिल्ली दंगों में शरजिल इमान की गरिफतारी हुई जमुएन कश्मीर के पुंच में L.O.C. पर पाकिस्तान ने फिर सी स्वायर का उलंगन किया है पार्ट की ओर से फायरिंग का भारती सेना ने भी करारा जवाब दिया देश में करोना गिरिफ्तार कम होने का नाम नहीं दे रही पिछले 24 गंटे में 16127 नए मरीज सामने है देश में अब तक करोना के 31,08,000 से जादा केस सामने आचुके है इन में से 7,08,000 से जादा एक्टिव केस है देश में करोना से 24 गंटे में 848 मरीजों की मौत हो गई पिशले 24 गंटे में करोना के 1549 केस सामने आए, वहीं 17 मरीजों की मौत हो गई माराश में करोना के अब तक कुल 7,3,823 केस सामने आए इसमें 22,794 मरीजों की मौत हो गई 36 गर के जाँचपीर चापा में BSP विदायक केशच चंद की बड़ी लापरवाई सामने आई है का उधाटन कर दिया कानपूर के विवादित अस्पिताल रिजनसी की एक नई करतूर सामने आई है 25 दिनों में कुरोना मरीज का 14,50,000 का बिल बना दिया गया इसके विरोध में परिजनों ने हंगामा किया यूपी के कुशी नगर में लेक पालो और स्वात कर्मियों के बीच में चमकर मार पिट हुई बाइक खड़ी करने को लेकर गुआ था विवाद यूपी के हमीरपूर में डेंग वो कहर जारी है यहाँ अब तक साथ मरीजों की मौत हो चुकी और सैक्रों लोग बिमार है बलवन सिंग मुलतानी केस में पंजाब के पूर दीजिपी सुमेज सिंग सैनी पर गिरफतारी की तलवा लटक रही है खोट के आदेश के बाद सैनी पर धारा 302 के तहट मामला दर्ज किया गया है तकाली ने स्स्पी सुमेज सिंग सैनी पर बलवन सिंग की हत्याकारों पे पुलिस का स्टेडी में टॉक्चर की वेशे बलवन सिंग की जान गई थी मुल्तानी के वकील प्रवी उर्फ इंसाफ के लिए लड़ाई लग दिली के शालीमार बाग में जबरन होगाई का मामला सामने आया है होटल मालिक से पैसे देने से इंकार करने के बाद बंदमाशों ने जबर्दस तरीके से तोड़पोर और पाइरिंग की यूपी के विक्रू गाउं में हुए विकास दुबेन काउंटर को लेकर स्स्पी और साइ विने तिवारी की बादचीत का आउडियो वाइरल हुडा हैजरबाद के चांद नगर में एक महिला ने गाट की जम कर पिटाई की है महिला अपनी मा से मिलने घर आई सोशल मीडिया पर हिंदू देवी देवताओं के खिलाफ आपत्ती जनट टिप्टी करने वाली महिला सना और घीव को पुलिस ने गिरफतार कर लिया यूपी के जॉनपुर में ससुर द्वारा बहु को पीटने का वीडियो सामने आया है वीडियो में बहु को लाठी से पीटते हुए देखा जा सकता है फुलिस ने मामला दर्च कर चांद शुरू कर दिया यूपी के फतेएपुर में जमीन विवात को लेकर दो पक्षों में खूनी जनप हो गई जिसमें दो की हालत कमभीर बताई जानी